Hi everyone, I am doctor Neha Joshi. आपका स्वागत है मेरे YouTube channel doctor Neha Joshi care clinic. आज के वीडियो में मैं आपसे बात करने वाली हूँ कि प्रेगनेंसी में आपको किस करवट लेकर सोना चाहिए। प्रेगनेंसी में राइट साइड या लेफ्ट साइड या सीधे या उल्टे किस तरीके से आपको सोना चाहिए, इस, इस बारे में मैं आपसे बात करूंगी। प्लीज़ वीडियो अच्छा लगे तो लाइक का बटन ज़रूर दबाइए, कमेंट ज़रूर करिएगा और प्लीज़ दूसरों के साथ शेयर ज़रूर करें। चलिए स्टार्ट करते हैं। पहली चीज़ तो YouTube पे इस मामले में बहुत सारे वीडियोस हैं और दुर्भाग्य से सारे वीडियोस आयुर्वेद के मामले में हैं। मतलब कि आयुर्वेद में ऐसा लिखा है, आयुर्वेद में ऐसा लिखा है, ऐसा बोला है आयुर्वेद ऋषियों ने, इस तरीके से बात करते हैं जो कि बिल्कुल भी सही नहीं है। मतलब आयुर्वेद में बोला है, बहुत सारी अच्छी अच्छी बातें बोली गई हैं, लेकिन वो जो रेफरेंस देते हैं वो सही नहीं होते। तो मैं आपके साथ बात करूंगी कि वास्तव में आपको किस करवट लेकर सोना चाहिए। देखिए, प्रेगनेंसी के शुरू के महीनों में तीन से चार महीने तक जब तक आपका यूटेरस की साइज़ काफ़ी ज़्यादा कम होती है, उस समय पर आप राइट या लेफ्ट किसी भी साइड सोएंगे तो आपको कोई ज़्यादा तकलीफ नहीं होगी। आप अपने कंफर्टेबल के अनुसार जिस तरफ आपको नींद आती है आप उस तरफ करवट लेकर सो सकते हैं। लेकिन उसके बाद में एक बार चार महीने के बाद जैसे ही आपके यूटेरस का साइज़ बढ़ने लगता है तो मैं आपको एडवाइस करूँगी कि आप अपने बाएं तरफ करवट लेकर सोइए। बाएं तरफ करवट लेने का कारण ये होता है कि जब आप राइट साइड में हमारा लिवर होता है और लिवर एक काफ़ी बड़ा ऑर्गन है जो कि पेट का काफ़ी बड़ा हिस्सा ऑक्यूपाई करके रखता है। तो अगर आप राइट साइड में करवट लेके सोएंगे तो यूटेरस और लिवर दोनों एक साइड में आ जाएंगे, जिसकी वजह से एक साइड आपका काफ़ी भारी हो जाएगा और एक साइड आपका हल्का हो जाएगा, यानी कि इम्प्टी हो जाएगा। ऐसी कंडीशन में कई बार आपको यूटेरस में पेन होने लगता है। दूसरी बात यह है कि जब आप रात को खाना खाने के बाद सोते हैं तो स्टमक और लिवर दोनों ही अगर आप राइट साइड में करवट लेके सोएंगे तो बच्चेदानी के ऊपर यानी कि यूटेरस के ऊपर दबाव डालते हैं, जो कि बहुत ज़्यादा सही नहीं होता। तो मेरी तरफ से एडवाइस ये है कि आप हमेशा बाईं ओर करवट लेकर सोइए। इसमें भी दूसरी टिप है कि कभी भी आपको प्रेगनेंसी में लगातार, जैसे अगर आप छः घंटे आठ घंटे की नींद लेते हैं तो लगातार एक ही साइड करवट लेकर कभी नहीं सोना चाहिए। दोनों साइड राइट लेफ्ट साइड में थोड़ा थोड़ा बदलते रहें। मोस्टली आपको अपने बाईं ओर सोना है, लेकिन करवट आपको बार बार लेते रहना है। सीधे प्रेगनेंसी में अवॉइड करना चाहिए। सीधे अगर आप सोते हैं, पीठ के बल सोते हैं तो अवॉइड करना चाहिए, क्योंकि ऐसा करने से यूटेरस सीधे आपके स्पाइन के साथ, वर्टिब्रल कॉलम के साथ में आ जाता है। ऐसी कंडीशन वैसे मेडिकली कोई अनसेफ नहीं है, लेकिन बहुत सारे लेडीज़ को बैकएक की प्रॉब्लम होती है। अगर आप सीधे सोते हैं, अगर आपके यूटेरस का जो वजन है वो आपके वर्टिब्रल कॉलम के ऊपर पड़ता है तो कई बार बैकएक की प्रॉब्लम हो जाती है फीमेल्स को। इसका कोई साइंटिफिक लॉजिक नहीं है, कोई आपको रिसर्च नहीं मिलेगी, पर एक जनरल ऑब्जर्वेशन है मेरा जो ज़्यादातर पेशेंट के साथ में मैंने देखा है। तो मैं आपको एडवाइस करूंगी कि आप सीधे सोना अवॉइड करिए।
तीसरी एक टिप है कि जब आप करवट लेके सोएं तो हमेशा अपने दोनों पैरों के बीच या दोनों घुटनों के बीच में तकिया लगाकर ज़रूर सोइए। ऐसा सोने से भी आपको आराम मिलता है, दोनों जो पैर हैं वो आपस में जुड़ते नहीं हैं और यूटेरस का जो नीचे वाला हिस्सा होता है यानी कि जो वेजाइना वाला हिस्सा होता है वो थोड़ा सा रिलैक्स रहता है और प्रॉब्लम्स जो होती है, जो दर्द होते हैं वो थोड़े कम हो जाते हैं। तो इस चीज़ का आप ध्यान रख सकते हैं। इसके बाद एक और टिप है, आप जिस भी साइड में करवट लें उस साइड में एक तकिया, एक कुशन ज़रूर रखें। उसका सपोर्ट लेके उसका इस तरीके से उसको पकड़ के रखिए कि वो आपकी बच्चेदानी जो है वो डायरेक्टली लटकी ना रहे बल्कि उसके ऊपर रेस्ट करे। अगर आप इस तरीके से सोएंगे तो आपको यूट्रस में होने वाली जो प्रॉब्लम है, जो कभी कभी पेन होता है, जो इरिटेशन होता है, खिंचाव महसूस होता है, वो सारी चीज़ें नहीं होंगी। तो ये सिंपल सिंपल सी टिप है, इनका आप इस्तेमाल कर सकते हैं। और हाँ, एक चीज़ है कि मेडिकली आप सीधे सोएं, उल्टे सोएं, राइट साइड सोएं, लेफ्ट साइड सोएं, सीधे सोएं, पैर के नीचे कुछ लगाएं, सिर के नीचे कुछ लगाएं, इन सबसे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। भगवान ने हमारे जो यूटरस है वो काफ़ी ज़्यादा सेफ बना रखा है। तो ये सिंपल सिंपल टिप हैं जो कि जनरली ऑब्जर्वेशन करके मैंने देखी हुई है, जो आयुर्वेद में दे, दे भी रखा है, जिनका रेफरेंस है आयुर्वेद में। लेकिन आपके पर्सनल हर व्यक्ति का थोड़ा थोड़ा अलग होता है। तो अगर आपको ज़्यादा कंफर्टेबल राइट साइड में लगता है तो आप राइट साइड में सो सकती हैं। ऐसा बिल्कुल नहीं है कि मैं आपको स्ट्रिक्टली मना कर रही हूँ। अगर आप जहाँ जिस कंडीशन में सेफ हैं, कंफर्टेबल है, आप उसको चूज़ कर सकती हैं। मैंने आपको जनरल वाली टिप दी है जो ज़्यादातर लोगों के काम आती है। एक चीज़ जो मैं बताना भूल गई, इसका ज़रूर ध्यान रखिए कि प्रेगनेंसी में पैरों के नीचे तकिया हमेशा लगाना चाहिए। इस चीज़ का ध्यान हमेशा आपको रखना है और सारे डॉक्टर ये आपको एडवाइस करेंगे कि रात में आप जब भी सोएं पैरों के नीचे तकिया लगाकर सोएं। इससे फ़ायदा ये होता है कि जो पैरों के में जो ब्लड सर्कुलेशन होता है, जो ब्लड वहाँ इकट्ठा हो जाता है, वो वापस ग्रेविटी के थ्रू ऊपर के ऑर्गन में आ जाता है। क्योंकि प्रेगनेंसी में यूटेरस के दबाव के कारण पैरों के अंदर खून जमा हो जाता है और थोड़ा सा ब्लड सर्कुलेशन में प्रॉब्लम होती है। तो अगर आप पैर के नीचे तकिया लगाकर सोएंगे तो ग्रेविटी के थ्रू ब्लड ऑटोमेटिकली वापस जो मेन ऑर्गन है वहाँ पर आ जाएगा। तो इस चीज़ का ज़रूर ध्यान रखिए और जितनी टिप थी, जो छोटी छोटी सी टिप है, इनका ज़रूर इस्तेमाल करिए। अगर कोई और हेल्थ इशू है जिसके बारे में आप जानना चाहते हैं, प्रेगनेंसी से रिलेटेड कोई और मन में डाउट है जिसके बारे में आप जानना चाहते हैं, तो प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइए। बाकी मेरे वीडियो हफ्ते में तीन दिन आते हैं, सोमवार, बुधवार और शुक्रवार के दिन। चलिए आपसे मुलाकात होगी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए stay healthy and be happy. Good bye.